इन सारी सब्जेक्ट की बारीकियों के आसपास कुछ ऐसे Smart Tips हैं जिनका ध्यान रखना हमें बहुत ज़रूरी है। वो आपके कुछ जगहों पे नंबर कटने से बचाएंगे और कुछ जगहों पे आपके स्मार्ट वर्क से ज़्यादा नंबर लाने में हेल्प करेंगे। सो ध्यान दीजिए जरा आपके स्क्रीन पे। सबसे पहली बेसिक चीज है, यदि हमने बहुत अच्छा करा, हम रेगुलर पढ़ाई कर रहे थे, मैं ये कहूंगा इस हॉल में जो भी बच्चा बैठा है वो आज से भी ठान ले तो वो 90% इन अबव स्कोर ला सकता है। Even if we are at zero, we start it from today. Hello, आज से भी स्टार्ट करें तो, और यानी कि अगर मैं माइनस टाइम से स्टार्ट कर चुका हूं तो डेफिनेटली मैं बहुत अच्छा स्कोर ला सकता हूं। ये बात मान के चलिए। सबसे पहली बात, लास्ट के डेज में तो बिल्कुल आपको ओवर स्टडी, ओवर एक्सर्ट नहीं करना है। ये बड़ी छोटी सी बात है और आप बाद में रियलाइज करते हैं। सो हम रेगुलर रेस्ट करेंगे, लाइट फूड लेंगे। सभी टीचर्स ने बताया एक पूरा पैटर्न है एग्जामिनेशन का, क्वेश्चंस का। तो जब हम इंस्ट्रक्शन पढ़ रहे होते हैं, आपको 15 मिनट एक्स्ट्रा मिले, मिले या ना मिले, तो एग्जामिनेशन सेंटर पे टाइमली पहुंचना है, एडमिट कार्ड चेक करा के मुझे 15 मिनट पूरे यूज करने हैं, आपको ऑफिशियली दिए जा रहे हैं, और इंस्ट्रक्शंस को ध्यान से पढ़ें, बिकॉज ये, ये सारी चीजें एजम्पशन है, उनके पैटर्न के बेसिस पे है। एक्चुअल पेपर में क्या ब्रेकअप वो दे रहे हैं वो आपको वहीं जाके मिलेगा। और आप कभी भी प्रिजम्पटिव ना हो कि मुझे तो पता था ऐसा होगा, ऐसा ही होगा, ऐसा ही होने वाला है। आपको उसको वैलिडेट करना है कि मेरे पेपर सेटर ने, मेरे एग्जामिनर ने मेरे लिए क्या सेक्शंस बनाए, कितने सेक्शन बनाए, क्या मार्किंग की स्कीम है और किस तरीके से मेरे को क्वेश्चंस के स्ट्रक्चर मिलने वाले हैं। मानते हैं इस बात को? सो वो 15 मिनट कई बार बच्चे सोचते हैं अरे ठीक है ना, पढ़ते जाएंगे करते जाएंगे। नो, फर्स्ट शीट आपको पेपर खोलने की परमिशन नहीं होगी, जो इंस्ट्रक्शन से बहुत ध्यान से पढ़ने। कई बार निगेटिव क्वेश्चन पूछा जाता है, हम क्वेश्चन पूरा ध्यान से नहीं पढ़ते और उसका आंसर पॉजिटिव दे देते हैं, यानी कि इनमें से कौन-कौन ऐसा नहीं है, और हमें क्या लगता है उन्होंने पूछा इनमें से कौन-कौन ऐसा है। ऐसे ट्रिकी क्वेश्चंस, क्योंकि जब इतना सिंपल है, इतनी इंटरनल चॉइस है, इतनी एक्सटर्नल चॉइस है, तो आपकी प्रेजेंस तो चेक करेंगे वो, या नहीं करना चाहिए? कितनी सारी चॉइस है इंटरनल एक्सटर्नल मिला के। सो अब आपने क्वेश्चन पेपर ध्यान से पढ़ा कि नहीं पढ़ा, क्वेश्चन का भावार्थ ध्यान से सुना कि नहीं सुना, समझा कि नहीं समझा, तो आपको सबसे पहले बाहर इंस्ट्रक्शन ध्यान से पढ़ने, फिर सेकंड आपको क्वेश्चंस ध्यान से पढ़ना है और आपको चिंतन करना है कुछ सेकंड के लिए before you start writing your answers. हाँ कि ना? फायदा होगा?
और जब आप पेपर देखेंगे तो आपको समझ में आएगा, जैसे अभी सर लोग सब बता रहे थे कि कुछ टॉपिक आपके वीक होंगे, कुछ टॉपिक आपके स्ट्रांग होंगे। हो सकता है स्ट्रांग टॉपिक में से भी कोई ऐसा क्वेश्चन आ जाए जिस क्वेश्चन पे आप कॉन्फिडेंट नहीं हो, और वीक टॉपिक से भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए जिस पे आप कॉन्फिडेंट हो। तो हमें वहां पे क्वेश्चन का सिलेक्शन या प्रायोरिटी बनानी है कि मैं इस क्वेश्चन में कॉन्फिडेंट हूं, ना कि, कि टॉपिक, क्योंकि वो बात तो प्रिपरेशन लेवल तक की थी, वो बात अब छूट गई। अब मेरे को वहां पे प्रायोरिटी सेट करनी है और मैं कहीं ना कहीं अपनी उसी प्रायोरिटी से, बिकॉज जहां जहां मेरा कॉन्फिडेंस है मैं उसको जल्दी जल्दी निपटाऊंगा और इवेंचुअली वो मुझे हेल्प करेगा टाइम मैनेजमेंट में। यानी कि अगर मैंने पहले ही ऐसा क्वेश्चन उठा लिया जो चैलेंजिंग है तो मेरा ज्यादा टाइम खा जाएगा, और तो जो क्वेश्चन मुझे आता था उसके लिए लास्ट में जाके टाइम मुझे कम पड़ेगा। ऑफ कोर्स सर ने सबने बार बार ये बोला है कि हमें कोशिश करनी है कि हम क्वेश्चंस को ऑर्डर में सॉल्व करें, बट दैट इज नॉट कि अगर मैंने फर्स्ट क्वेश्चन देखा वो मुझे डिफिकल्ट लग रहा है तो मुझे सर ने तो बोला था सबसे पहले यही सॉल्व करना है। और इवेंचुअली आप क्वेश्चन बाय क्वेश्चन घड़ी सब लेके जाएंगे, सिंपल घड़ी आपके एडमिट कार्ड में इंस्ट्रक्शन आ जाएगी। स्मार्ट वॉच या इस टाइप की कोई घड़ी अलाउड नहीं होती है, बेसिक डायल वाली घड़ी आपको लगेगी। आप अपने किसी सीनियर से भी पूछ लीजिएगा, because of cheating and unfair means वहां पे वॉचेस की भी लिमिटेशन है। सिंपल घड़ी आपकी जाएगी, कोई कैलकुलेटर वो अलाउड नहीं करेंगे, और आप अपने question wise question time management को करते जाएं। जैसा मैंने आपको बताया, सिली मिस्टेक, क्वेश्चन पढ़ने में गलती, क्वेश्चन का मतलब समझने में गलती, कई बार आसान क्वेश्चन छूट गया, लास्ट में जाके करूंगा, डिफिकल्ट क्वेश्चन पहले उठा लिया, या फिर gram, kilogram, metre, kilometre, units. Physics में, केमिस्ट्री में कई बार स्टूडेंट्स जल्दीबाजी में यूनिट की गलती कर जाते हैं। आता तो होता है, मालूम तो है, लेकिन हम बिकॉज ऑफ हरी या बिकॉज ऑफ फास्ट करने की इच्छा, अरे ये तो बहुत अच्छा, बहुत सरल क्वेश्चन है, और हमने उसकी यूनिट गलत समझ ली, पढ़ ली, और एक बार अगर आपकी यूनिट गलत सेट हो गई माइंड में, आप पूरा क्वेश्चन सॉल्व कर देंगे उस गलत यूनिट से। वहां पे वो आपको एक मार्क्स को डिडक्शन देने वाला हो जाएगा। जैसा कि दिखाया गया, कैलकुलेशन हमेशा एक साइड में मार्जिन डेवलप कीजिए कैलकुलेशन का, और कैलकुलेशन भी स्पष्ट कीजिए, बिकॉज कई बार हम खुद अपनी कैलकुलेशन से गलत आंसर उठा लाते हैं। अगर मैंने अपनी कैलकुलेशन ही नीट नहीं करी है तो मैं जब वहां से पढ़ के उसका फाइनल फिगर निकाल के लाऊंगा और मैंने उसको बहुत रफ अनटाइडी वे में किया है, सो कैलकुलेशन को भी ऐसा करें कि आप खुद उससे पढ़ के जब वापस आंसर पे लिखें तो वो आंसर सही लिखें।
कुछ इंपॉर्टेंट बातें जो सभी सब्जेक्ट्स पे एप्लीकेबल होंगी। आपके, आप, आप सब यूनिक हैं। मेरा फेवरेट सब्जेक्ट अलग हो सकता है, सब्जेक्ट के अंदर में मेरा फेवरेट टॉपिक अलग हो सकता है। No two students are same, तो don't try to copy with your friend. आपकी स्ट्रैटेजी अलग-अलग होगी, आपका वीक टॉपिक, आपका स्ट्रॉन्ग टॉपिक अलग-अलग होगा सब्जेक्ट वाइज। और जब मेरा स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट और स्ट्रॉन्ग टॉपिक अलग-अलग होगा तो मेरा टाइम एलोकेशन भी अलग-अलग होगा। आपने एक चीज सोची होगी, हमने यहां से स्क्रीन से क्यों नहीं बता दिया कि आपको फिजिक्स इतने दिन पढ़नी है, केमिस्ट्री इतने दिन पढ़नी है, बायोलॉजी इतने दिन पढ़नी है। हम पूरा कैलेंडर, पूरा प्लानर ही आपको दे देते कि आप मैथमेटिक्स को इतने घंटे रोज पढ़िए। नहीं, ये पॉसिबल नहीं है। लेकिन वो कैसे आपको प्लान करना है, किन पैरामीटर्स पे डिसाइड करेगा, ये बातें आज आपके सारे टीचर्स ने यहाँ पे बताई है। सो आपको अकॉर्डिंगली योर स्ट्रेंथ, और बिल्कुल ये गलती मत कीजिए कि मेरे को सोशल साइंस से तो बहुत डर लगता है, या मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं है, या हिंदी कौन पढ़े तो मैं इसको कम टाइम दूं। इन्वर्स होगा, जो सब्जेक्ट आपका वीक है, जहां पे आपको fear है, उसको आपको ज्यादा टाइम देना चाहिए। और थोड़ा स्पीड और टाइम मैनेजमेंट। अभी आपके, आपको कुछ सैंपल पेपर्स दिए जा रहे हैं, कुछ आपके बोर्ड प्रैक्टिस टेस्ट होंगे, प्री बोर्ड के फॉर्मेट में हो रहे हैं, कुछ आपको मार्केट से भी मिल सकते हैं। जितना आपका टाइम अलाउ करे, try to solve maximum papers which are on the pattern of the board. Previous year paper बहुत ज़्यादा नहीं मिल पाएंगे क्योंकि दो साल में पैटर्न बहुत बार चेंज हुआ है। दो साल पहले पैटर्न बिल्कुल ही डिफरेंट होता था, ये जो पैटर्न है बिल्कुल नया है। सो हमें मार्केट से बहुत सारे प्रीवियस ईयर पेपर नहीं मिल पाएंगे, लेकिन आपके अभी जो टेस्ट हैं, टेस्ट होने वाले हैं, बोर्ड पैटर्न टेस्ट, सो कोई टेस्ट मिस नहीं करना है। कमिट करते हैं, बस ठीक है, हो गया हमारा फिफ्टी परसेंट काम। और एक बहुत छोटी सी रिक्वेस्ट है सबसे लास्ट में, फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप कौन-कौन चलाता है? अच्छा, कौन-कौन नहीं चलाता है? तो एक महीने के लिए इसका फास्ट कर सकते हैं, व्रत, हम्म, फॉर वन मंथ, भूल जाओ। और नहीं तो ये सारी नॉलेज कोई काम नहीं आने वाली, क्योंकि आपकी सारी प्लानिंग, सारी स्ट्रेंथ, सारी वीकनेस, वो सारा Facebook, WhatsApp, Instagram, this is not the time. एक डेढ़ महीने के लिए टिल आपके एग्जामिनेशन पच्चीस छब्बीस मार्च तक आप उसको भूल जाइए। सोशल मीडिया या सोशली अपने आप को लिमिट कीजिए।
आपकी फिजिकल एंड मेंटल हेल्थ, यानी कि आपको अच्छी डाइट लेनी है, वैसे भी लेनी चाहिए हमेशा, आपको टाइम पे सोना है, टाइम पे उठना है, इवन एक बहुत स्पेसिफिक रूटीन आपको अभी से तब तक एग्जाम तक मेंटेन करना चाहिए, बिकॉज 40 डेज के बाद एग्जाम शुरू है और अनदर 25 डेज तक आपके एग्जाम चलेंगे। सो वो जो एग्जामिनेशन की जो विंडो है, हमारी बायोलॉजिकल क्लॉक होती है। जैसे कि आपने देखा होगा आपका एग्जामिनेशन का टाइमिंग 10:30 टू 1:30 पी एम है। मान लीजिए अब आपको रोज 12:30 बजे सोने की आदत पड़ी हुई है, फॉर एग्जाम्पल, क्या होगा? 27 फरवरी को पहला पेपर किसका है और आप 12:30 बजे इन्विजिलेटर कह रहा है भैया, क्योंकि हमारी बायोलॉजिकल क्लॉक, सो उस बायोलॉजिकल क्लॉक के पूरे पोटेंशियल को यूज करने के लिए आपको आज से अभी से एटलीस्ट 10:30 टिल 1:30 आपको चेयर पे बैठ के सिटिंग में, अगर आप क्लास में आ रहे हैं, आप टेस्ट दे रहे हैं, सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, रूम पे हैं, घर पे हैं, व्हाटएवर, आप 10:30 से 1:30 बजे तक कुर्सी पे चिपक के पूरी पोटेंशियल के साथ पेपर सॉल्व करने की या पढ़ने की अगर आदत रखेंगे तो एग्जामिनेशन हॉल में आपकी बॉडी के लिए कुछ भी अनयूजुअल नहीं होगा। बहुत छोटी सी बात है लेकिन बहुत सिग्निफिकेंट इंपैक्ट आता है हमारी बायोलॉजिकल रिदम का। आपकी जो डेट शीट है, जैसे सर बता रहे थे कि किसी ने संस्कृत लिया है, किसी ने हिंदी लिया है optional paper, accordingly date sheet आप डिवाइड करें, मुझे कहाँ कैसे पढ़ना है, और कुछ चीज़ों को याद रखें और कुछ चीज़ों को रिवाइज कैसे करना है, बिकॉज अब आपको इसके बाद चांस नहीं मिलेगा कि आप एक और बार पढ़ लें। सो, अभी जो ये पढ़ेंगे इस नेक्स्ट 40 डेज के अंदर में, इसको आपको अपनी, अपने अपने मॉडल के हिसाब से बुक मार्किंग करनी पड़ेगी या शॉर्ट नोट्स बनाने पड़ेंगे या कोई कार्ड्स बनाने पड़ेंगे, जिससे कि आपको ये याद रहे कि मुझे इस, इस टॉपिक को इसी सब्जेक्ट में, बिकॉज जो एग्जाम के बीच का ब्रेक है वहां पे आप पूरा सब्जेक्ट नहीं पढ़ सकते। पढ़ सकता है क्या कोई 2 दिन, 3 दिन या 4 दिन में? तो हमको क्या करना होगा उस समय? रिवाइज करना होगा। और रिवाइज करने की या तो अभी तक हमने जब पढ़ाई करी है तब हमने बना रखा है कि ये चीज़ मैं मिस करता हूँ, करती हूँ, ये मैं भूल जाता हूँ और मुझे इसको देखना है, या अभी भी नहीं करा है तो जब हम पढ़ रहे हैं अब, अब हम अपने रिवीजन के notes, book marks, short tricks जो आपको बनाना है उनको आप बुक मार्क करके रखें, अन्यथा आप बिटवीन द एग्जामिनेशन अपने आप को पजल्ड फील करेंगे कि टाइम तो इतना सा है और पूरा सब्जेक्ट है। उसमें आप ऐसे बुक मार्क कर सकते हैं कि ये चैप्टर, ये टॉपिक, ये सब टॉपिक या इस टाइप के क्वेश्चन या इस फॉर्मूला से बनने वाले क्वेश्चंस को मुझे रिवाइज करना है।
मैथ्स के अंदर में बहुत डिफरेंट तरीके के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हमें करनी होगी। लैंग्वेज के लिए जब बात करते हैं, हिंदी एंड इंग्लिश, और if Sanskrit somebody has taken, तो लैंग्वेज के अंदर में डिस्क्रिप्शन, तो language part itself is very important. जब हम साइंस की या मैथ्स की बात करते हैं तो लैंग्वेज का फैक्टर इतना सिग्निफिकेंट नहीं होता, लेकिन आप जब लैंग्वेज की खुद की बात करेंगे तो आप किस तरीके से आंसर्स को डिस्क्राइब कर रहे हैं। आ, हो सकता है कुछ बच्चे कम प्रैक्टिस करते हों तो अभी भी उसकी प्रैक्टिस की जा सकती है, और आपके साथ आपके टीचर्स अभी भी जुड़े हैं और जुड़े रहेंगे एग्जामिनेशन तक, हम उसको टेक केयर कर सकते हैं।